हैले दSTटो, नमस्कार, छवी कीचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं संतरे और अंगूर के जूस निकलने के लिए बताने जा रहे हूँ बीना मसीन, बीना जूसर के तो चलिए जूस निकालना सुरू करते हैं चार संत्रे को धो करके मैं ले ली हूँ, ऐसे तो संत्रा ही खाना ज्यादा अच्छा रहता है, उसे भरपूर मात्रा में फाइबर मिल जाता है, लेकिन कभी जुष निकालने के जरुत पड़ी तो आप हाथ से निकाल सकते हैं, संत्रा को चाकू से बिच से कट लगा लेंगे, एक बाल ले लेंगे, और छन्नी ले लेंगे, और इस तरह के हैंड मिक्षर ले लेंगे, और चारो तरफ अच्छे से घुमा करके जुष निकाल लेंगे, बहुत ही जट पड़ निकल जाता है, बहुत ही असानी से निकल जाता है, मसीन का भी जंजट नहीं रहता है, मसीन यूच्त अभी भोने में भी समय लगल जाता है इस तरह से सारा वॉट में सारे संत्रे वॉट कर romוג ले और न रात ताकि सारा जूस अच्छे से नीचे चन जाए चमत से इसको प्रेश कर लेंगे देखिए बहुत ही कम समय में जटपट जूस निकल के तैयार होगे हैं आपके पास जोसर नहीं है फिर पर आप हाथ से असाने से जूस निकाल सकते हैं इसको एक गिलास में डाल लेंगे और आप अच्छा है तो काला नमक और जीरा जो भी पसंद है आपको डाल के इसमें पी सकते हैं मैं थोड़ा सा काला नमक मिक्स कर गई हूँ गारनिश के लिए थोड़ा सा नीबो और फुदीना लगा लेंगे इस तरह मिहमानों को भी चरो कर सकते हैं चलिए अंगुर के जूस निक चनल में द pressed के जबते हैं जोस अच्छे से नहीं निकल पायगा तो कि इसमें प्रेश करके दबाते हुए जोस निकालना है अंगुर को एके करके लेना है और इस तरह प्रेश करते हुए निकाल लेना है एक दूसरा तरीका और मैं बताती हूँ एक बावल ले लेना है उसमें थोड़ा-थोड़ा अंगुर डालना है और एक गलास के साहता से उसको दबाते हुए पुरे अंगुर को मशरल लेना है ऐस को आप इस तरह से जूश निकाल करके पिला सकते हैं बहुत असानी से जूश निकल जाता है इस तरह में सारे अंगुर को मसल के निकाल ली हूँ जूश अब इसको छनी में छान लेंगे चम्मस से फ्रेश करते हुए दबाते हुए इसको छान लेना है बहुत ही असानी से निकल के तयार हुआ है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट करें सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का बटन भी पेश करतें ताकि कोई भी वीडियो में अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सकें बाबाई मिलेंगे अगले वीडियो में